नमस्कार दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग। मैं आशा करता हूं कि आप सभी लोग अच्छे होंगे और हमारी वीडियो देख रहे होंगे। मैं आपका अपना आशीष आज इस वीडियो में कुछ नया बताने जा रहा हूं, तो वीडियो के अंत तक बने रहिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के हितग्राहियों के सत्यापन हेतु सोशल ऑडिट। तो दोस्तों मैं आपको बता देना चाहता हूं कि सोशल ऑडिट की तैयारियां चालू हो गई हैं, जो कि आपको दिनांक दिख रही है इधर 8/2/2022 से चालू हो गई थी। तो मैं इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूं कि क्या रहेगी सचिव की भूमिका, क्या रहेगी तहसीलदार महोदय की भूमिका और क्या रहेगी पटवारी की भूमिका। तो वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। आपको चैनल को सब्सक्राइब करना अच्छा लगता है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो के अंत तक बने रहिए, जिससे कि मैं आपको इसके बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन दे सकूं, कब होगी ग्राम सभा और अन्य क्वेश्चन को रिलेटेड मैं आपको पूरे अपडेट्स दे दूं। तो वीडियो के अंत तक बने रहिए, स्लाइड बाई स्लाइड हम आपको एक एक चीज़ एक्सप्लेन करेंगे। तो नेक्स्ट स्लाइड में मैं ओपन करता हूं। तो ये इसका एजेंडा रहने वाला है: उद्देश्य, भूमिका और जिम्मेदारी, समय सीमा, पात्र अपात्र मानदंड, प्रारूप 1, प्रारूप 2, विस्तृत प्रक्रिया, monitoring and reporting, state monitoring and coordination. तो ये सब इसका एजेंडा है। मैं एक एक पॉइंट करके आपको एक्सप्लेन करूंगा, तो वीडियो के अंत तक बने रहिए। अगर वीडियो थोड़ा लंबा हो जाता है तो स्किप मत कीजिए, क्योंकि एक एक पॉइंट आपको इसमें ज़रूरी है। तो सबसे पहले मैं आपको ये बता देना चाहता हूँ कि इसका उद्देश्य क्या है। तो दोस्तों उद्देश्य जानना आपको बेहद ज़रूरी है, क्योंकि जब तक आपको उद्देश्य पता नहीं होगा जब तक आपको इसमें कुछ समझ में नहीं आएगा। तो इसका उद्देश्य सिंपल है, जो कि पहले से जो PM Kisan Samman Nidhi योजना का लाभ ले रहे हैं उनको मॉनिटर करना है और उनकी पात्रता सही है या गलत है उनका आपको सत्यापन करना है। तो इसमें यही कुछ लिखा हुआ है, देखिए मैं आपको पढ़ के बता देता हूँ। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के हितग्राहियों के सत्यापन के लिए सोशल ऑडिट के उद्देश्य। तो सबसे पहले मैं आपको बता चुका हूँ, अपात्र हितग्राहियों का चिन्हांकन। जो भी अपात्र व्यक्ति हैं, जैसे कि जो गवर्नमेंट नौकरी कर रहे हैं और उनको भी कई कई जगह ऐसा होगा कि मिल रहा होगा, तो वो अपात्र व्यक्ति है। तो ये आपको चिन्हांकन करना है। जो भी अपात्र व्यक्ति हैं, जैसे गवर्नमेंट जॉब वाले हैं जिनकी इनकम टैक्स दे रहे हैं, या फिर और भी इसमें अपात्रताएं हैं, वो सबसे लास्ट वाली स्लाइड में आएंगी। आप वीडियो के अंत तक बने रहिएगा, हम आपको पूरा एक्सप्लेन करके जाएंगे। और नंबर 2 पॉइंट इसमें दिया हुआ है, छूटे हुए पात्र हितग्राहियों का चिन्हांकन। जो भी छूटे, जो सूची में छूटे हैं उन लोगों को चिन्हांकन करना है और उनको पात्रता श्रेणी में लाना है। तो ये सब थे इसके उद्देश्य। चलिए नेक्स्ट स्लाइड पर मूव ऑन करते हैं।
भूमिकाएं और जिम्मेदारी, तो ये एक बहुत बड़ा मेन इंपॉर्टेंट आपका पॉइंट है कि क्या किसकी भूमिका रहने वाली है। तो हम आपको मेन मेन भूमिकाएं बता देते हैं, ज़्यादा डिटेल में नहीं जाते हैं क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा अगर हम ज़्यादा डिटेल में गए तो। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं यहाँ विकास खंड की। तो जो मुख्य कार्यपालन अधिकारी जनपद पंचायत हैं उनकी जो जिम्मेदारी रहेगी सोशल ऑडिट का प्रचार प्रसार, जो भी सोशल ऑडिट ये हो रहा है उसका प्रचार प्रसार कराना होगा। पंचायत सचिव रोजगार सहायक का प्रशिक्षण, जो भी प्रशिक्षण पंचायत सचिव को देना है वो सुनिश्चित कराना होगा इनको, मुख्य कार्यपालन अधिकारी महोदय को। और नंबर थर्ड पॉइंट की अगर बात करें तो ग्राम सभा के आयोजन हेतु आवश्यक व्यवस्था सुनिश्चित कराना, जो भी व्यवस्था की ज़रूरत होगी ग्राम सभा में उसका आयोजन कराना इनको इम्पोर्टेंट है। और उपखंड अधिकारी के निर्देशन में सोशल ऑडिट की समस्त चरण को पूर्ण कराना, जो भी है सोशल ऑडिट की ये समस्त जानकारी चरणवार पूर्ण कराने की इनकी ड्यूटी है, तो इसके ध्यान रखें मुख्य कार्यपालन अधिकारी महोदय। चलिए अब तहसीलदार महोदय जी की बात कर लेते हैं। पंचायत सचिव को हितग्राही सूची की उपलब्धता सुनिश्चित कराना, जो भी पंचायत सचिव को हितग्राही सूची है वो मिलेगी, वो तहसील से ही मिलेगी। तो तहसीलदार महोदय ये आपको देंगे, तो इस बात का आपको ध्यान रखना है कि आपको ये जो सूची मिलेगी वो तहसील से ही मिलेगी। और नंबर 2 पॉइंट पर बात कर लेते हैं, ग्राम सभा में योजना की शर्तें एवं हितग्राही सूची का वाचन सुनिश्चित कराना। जो भी तहसीलदार महोदय द्वारा आपको गाइडलाइन दी जाएगी कि आपको ग्राम सभा में किस प्रकार शर्तें बतानी है और जो भी आपको सूची का वाचन करना है किस प्रकार वाचन करना है और किस प्रकार प्रारूप 1 प्रारूप 2 को भरना है और किस प्रकार आपको ये सब कुछ डाटा देना है। तो इसमें ये सब ड्यूटी है तहसीलदार महोदय की। तो ये आपको मीटिंग के थ्रू या फिर गूगल मीट के थ्रू आपको बता दिया जाएगा। चलिए नेक्स्ट स्लाइड में मूव ऑन करते हैं। तो इसमें हम विस्तृत प्रक्रिया की बात कर लेते हैं। चरणवार है जो कि, तो प्रथम चरण में ग्राम सभा में हितग्राही सूची का वाचन, जो भी हितग्राही सूची आपको प्राप्त हुई है तहसील से उसका आपको वाचन करना है ग्राम सभा में, जिससे कि आमजनों को पता चल सके कि ये सूची में मेरा नाम है अथवा नहीं है। तो चलिए अब द्वितीय चरण की बात कर लेते हैं। द्वितीय चरण में लिखा हुआ है वाचन उपरांत अपात्र छूटे हुए पात्र हितग्राहियों की सूची तैयार करना। तो जो भी अपात्र हितग्राही हैं और वो पात्रता रखते हैं तो उनकी सूची अलग से तैयार करनी होगी और उनको तृतीय चरण में आपको देना होगा। इसमें जैसा ये लिखा हुआ है तृतीय चरण में अपात्र एवं छूटे हुए पात्र हितग्राहियों की सूची संबंधित तहसीलदार को प्रेषित कराना। तो तहसीलदार महोदय को आपको ये सूची प्रेषित करानी होगी। जो भी अपात्र थे अभी तक वो पात्र हैं, उन लोगों की आपको सूची तहसीलदार महोदय को प्रेषित करानी होगी।
चतुर्थ चरण की बात कर लेते हैं। ग्राम सभा से प्राप्त जानकारी हेतु तहसीलदार द्वारा कार्यवाही। तो चतुर्थ चरण में आप देख चुके हो कि तहसीलदार महोदय को ग्राम सभा की जो भी कार्यवाही हुई है उस पर कार्यवाही करनी होगी। पंचम चरण में जिले द्वारा प्रतिवेदन आयुक्त भू अभिलेख की ओर प्रेषित कराना। पंचम चरण में जो भी जिलों द्वारा प्रतिवेदन आयुक्त को भू अभिलेख की ओर प्रेषित कराना होगा। तो चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं सूचियों का आदान प्रदान। PM किसान पोर्टल पर उपलब्ध हितग्राहियों की हितग्राही सूची डाउनलोड की जा सकती है। मतलब जो PM किसान पोर्टल है, मैं पोर्टल आपको दिखा देता हूँ। इस पोर्टल पर आपको सूची मिल जाएगी। मैं इसकी अलग से एक वीडियो बनाऊंगा सूची कहाँ से प्राप्त करें। वैसे तो आपको ऑफलाइन उधर से मिल जाएगी तहसील से, लेकिन ऑनलाइन किस तरीके से मिलेगी वो भी आपको मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको बता दूंगा। तो वीडियो के अंत तक बने रहिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि आपको हमारे चैनल के अपडेट्स मिलते रहें। और देख लीजिए इसमें मुख्यमंत्री किसान कल्याण योजना हेतु उपलब्ध डैशबोर्ड से जानकारी डाउनलोड कर सकते हैं। ये मुख्यमंत्री किसान कल्याण योजना का जो पोर्टल है उधर से भी आप जानकारी ले सकते हो। चलिए पात्रता और अपात्रता की बात कर लेते हैं। सबसे पहले है पात्रता। सभी भूमिधारी किसान परिवार जो भी जिनके पास भूमि है, कृषि भूमि है, वो सभी पात्र हैं। जिनका नाम कृषि योग्य भूमि में है वो सभी पात्र हैं और यही एक सबसे बड़ी पात्रता है। दोस्तों इसमें एक बिंदु और ऐड किया गया है तहसीलदार महोदय द्वारा कि जिन्होंने 2019 से बाद ज़मीन ली है, 2019 के बाद उनने ज़मीन क्रय की है, वो इस योजना के लिए पात्र नहीं है। 2019 से पहले की उनकी ज़मीन होनी चाहिए, वो ही पात्र होंगे। तो इस बात का आप ध्यान रखिएगा कि वो ज़मीन उनकी पुरानी है या फिर रिसेंटली उनने। अपात्रता आपको पता ही होगा, जो भी गवर्नमेंट कर्मचारी हैं उनको इस योजना का लाभ नहीं मिलेगा और जिनकी मासिक आय 10,000 से ऊपर है उनको ये लाभ नहीं मिल सकता है। जिनकी भी मासिक आय 10,000 से नीचे है तो उनको लाभ इजीली मिल पाएगा ये। और जो भी मंत्री वगैरह हैं ये किसी को भी ये लाभ नहीं मिलेगा। आप ये सब जान सकते हो इजीली और ये पूरा पढ़ सकते हो। अपात्रता को आपको अच्छे से पता होगा। अपात्रता का मैं एक पॉइंट और बता देता हूँ कि परिवार में एक ही व्यक्ति इस योजना का लाभ ले सकता है। ऐसा नहीं कर सकते हैं कि मल्टीपल एक ही परिवार में अलग अलग सदस्यों को इस योजना का लाभ मिल रहा हो। तो इस बात को ध्यान रखें, क्योंकि जिन हितग्राहियों को ऐसा हो रहा है उनको वसूली का भी सामना करना पड़ सकता है। इस वजह से चौकन्ना रहें और बहुत सोच समझकर इस योजना का लाभ उठाएं। चलिए अब समय सीमा की बात कर लेते हैं, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। 8/2/2022 वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से मास्टर ट्रेनर, प्रभारी अधिकारी भू अभिलेख, अधीक्षक भू अभिलेख आदि को प्रशिक्षण, जो भी प्रशिक्षण अधिकारी महोदयों को होना था वो 8/2/2022 को हो गया। अब 9/2 से 14/2 तक का क्या क्या होना है तो मैं आपको बता देता हूँ। समस्त तहसीलदार, नायब तहसीलदार, पटवारी, पंचायत सचिव का मास्टर ट्रेनर द्वारा प्रशिक्षण। तो ये प्रशिक्षण आपका 9 से 14 तक चलेगा, जिसमें कि आपको शामिल होना है, जिससे कि आपको हर एक जानकारी से अवगत कराया जाएगा। और मैं इस वीडियो में आपको अवगत करा ही रहा हूँ वैसे भी। तो दूसरा पॉइंट ये है कि पटवारी द्वारा पंचायत सचिव को ग्रामवार सूची प्रदान कराना। तो जो भी आपके पटवारी हैं ग्राम पंचायत के, वो आपको सूची ग्रामवार अवगत कराएंगे। तो इस बात का ध्यान रखिएगा कि आपको पटवारी महोदय से सूची लेनी है, ग्राम पंचायत सचिव महोदय को पटवारी जी से सूची लेनी होगी, तो इस बात का भी आप ध्यान रखें। तीसरे पॉइंट की बात कर लेते हैं, पंचायत सचिव द्वारा प्रत्येक ग्राम में द्रष्टव्य स्थान पर हितग्राही सूची को चस्पा कराना। जहाँ भी भीड़ जमा होती है या फिर थोड़ा बहुत क्राउड रहता है, उस जगह पर आप सूची चस्पा कर सकते हो, जो भी पात्र हितग्राही हैं उनकी सूची, जिससे कि सभी लोगों को पता लग सके कि ये पात्र है और ये अपात्र व्यक्ति भी जुड़ा हुआ है, जिससे कि वो ग्राम सभा में ईजीली इस बात को कह सकें। तो चलिए अब बात कर लेते हैं 16/2/2022 से 20/2/2022 तक क्या करना होगा। तो विशेष ग्राम सभा का आयोजन करना है 16 से लेकर 20 तारीख तक, तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। इसी में योजना की शर्तें, हितग्राहियों का सूची का वाचन और प्रारूप 1 और प्रारूप 2 के बारे में आपको बताना होगा। तो इसको तैयार करना होगा, जो कि प्रारूप 1 प्रारूप 2 मैं आपको ईजीली बता दूंगा। प्रारूप 1 प्रारूप 2 की जानकारी मैं आपको लास्ट स्लाइड में दूंगा, क्योंकि इस स्लाइड में अभी उसकी जानकारी नहीं। वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। और चलिए हम समय सीमा पर और बात कर लेते हैं। 21/2/2022 से 23/2/2022 तक जो भी आपने प्रारूप तैयार किए हैं उनको हस्ताक्षर करके प्रारूप 1 प्रारूप 2 को तहसीलदार महोदय को प्रेषित करना होगा, जो कि पंचायत सचिव का काम रहेगा ये। तो इस बात को आप ध्यान रखिएगा और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है। समय सीमा का ये काम है, तो उसको आपको डिले नहीं करना है, क्योंकि आप डिले करोगे तो आप पर कार्यवाही हो सकती है। तो इससे बचने के लिए आप समय सीमा के अंतर्गत काम करिएगा। तो अब बात कर लेते हैं पाँचवें बिंदु की। तो 24/2/2022 से 5/3/2022 तक क्या करना होगा। प्रारूप 1 प्रारूप 2 के संबंध में व्यक्ति बार पटवारी से जांच प्रतिवेदन प्राप्त करना होगा। जो भी पटवारी महोदय हैं उनसे जांच प्रतिवेदन प्राप्त करेंगे तहसीलदार महोदय, जिससे कि पता लग सके कि कोई भी अपात्र व्यक्ति इसमें जुड़ा तो नहीं है।
ईजीली ये काम हो जाएगा आपका 24 से लेके 5 तक। अब बात कर लेते हैं सिक्स्थ पॉइंट की। तो सिक्स्थ पॉइंट में ये सब कुछ दी हुई है, डेट्स वगैरह। तो 6 से 15 तक ये काम करना है कि जो भी डाटा तहसीलदार महोदय के पास आया है और पंचायत बार कलेक्ट किया हुआ है वो पूरा डाटा PM किसान पोर्टल पर अपलोड कराना। तो ये बहुत बड़ा काम है, क्योंकि इसी के अगर यही काम कंप्लीट हो जाएगा तो लोगों को लाभ मिलना चालू हो जाएगा। तो हम बात कर लेते हैं कि ये संपूर्ण काम 20/3/2022 तक कंप्लीट करना है और समय सीमा के अंतर्गत ही ये काम कंप्लीट करना है। तो अपनी अपनी भूमिकाएं आप पहले ही देख चुके हो। अब हम बात कर लेते हैं प्रारूप 1 और प्रारूप 2 क्या है और किस प्रकार इसको भरना है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ये प्रमाण पत्र आप पढ़ लीजिएगा। मैं आपको अलग से इसकी PDF डाल दूंगा। आप Telegram ग्रुप अभी तक आपने अगर ज्वाइन नहीं किया है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आपको उसमें सब कुछ मिल जाएगा। जो भी आदेश आते हैं नए नए और जो भी प्रारूप हम बना के आपको तैयार करेंगे वो उसी ग्रुप में आपको मिलेंगे, एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट, कोई आपको चार्जेस नहीं लगने हैं। सिर्फ आपको डिस्क्रिप्शन में जाना है, टेलीग्राम को डाउनलोड करना है और जैसे ही आप ज्वाइन करोगे आपको नए नए आदेश और प्रारूपों का पूरा कलेक्शन आपको मिल जाएगा। तो हम बात कर लेते हैं प्रारूप एक। प्रारूप एक की अगर हम बात करें तो वाचन में अपात्र पाए गए हितग्राहियों की सूची। अगर जो आपने जो सूची वाचन की हुई है ग्राम सभा में, उसमें जो भी अपात्र हितग्राही पाए गए हैं तो उनके आप क्रमांक डाल के और उनका नाम लिख लीजिए, हितग्राही का नाम और ग्राम का नाम और पिता का नाम, उनका जो भी आपको PM किसान ID होगी उनकी अलग से, क्योंकि उनको जो मिल रही है अभी लाभ, वो लाभ आपको बंद कराना होगा क्योंकि वो अपात्र व्यक्ति के पास जा रहा है। तो उनका जो PM किसान ID है वो आपको मिल जाएगी। आधार नंबर आप डालोगे PM किसान पोर्टल पर, ये आप देख सकते हो PM किसान पोर्टल है ये। इधर पे आपको बेनिफिशियरी में जाना होगा, बेनिफिशियरी स्टेटस में मैं आपको अलग से इसकी वीडियो बना दूंगा, अगर आप कमेंट करोगे तो ये PM किसान ID वहाँ से मिल जाएगी आपको। और आधार नंबर डालना है, अपात्रता का विवरण डालना होगा। तो ये आप इसको प्रिंट करके रख लीजिएगा जिससे कि आपको ईजिली कोई दिक्कत ना आए। उसकी मैं PDF आपको अपने टेलीग्राम पर शेयर कर दूंगा। चलिए प्रारूप 2 की बात कर लेते हैं। वाचन उपरांत योजना में छूटे हुए पात्र हितग्राहियों की सूची। जो भी पात्रता श्रेणी रखते हैं और अभी तक उन्हें योजना का लाभ नहीं मिल रहा है तो उनको आप इजीली भर सकते हो। ये पात्रता, ये ग्राम का नाम लिख लेना है इसमें, हितग्राही का नाम, पिता का नाम, बैंक डाल देनी है, उनके आधार नंबर, IFSC और अन्य विवरण जो भी इनको आपको डालना है वो आप विवरण इसमें डाल सकते हो। तो ये प्रारूप दोनों आप डाउनलोड कर लीजिएगा। PDF की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है। टेलीग्राम पे जाओगे आप, उसमें आपको इजीली पूरी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। तो वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए आपका तहे दिल से शुक्रिया। और मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि अगर चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि आपको लेटेस्ट अपडेट की नोटिफिकेशन मिलते रहें। और टेलीग्राम हमारा ज्वाइन कर लीजिए, Instagram को फॉलो कर लीजिए। और अगर अभी भी आपका कोई सवाल बचता है तो आप कमेंट कर दीजिए, जिससे कि हम आपकी पूरी हेल्प कर सकें। तो आपका अपना बहुमूल्य समय देने के लिए आपका तहे दिल से शुक्रिया। आपका दिन शुभ हो।